बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम KG class welcome back to the maths lesson. मैं हूं आपकी मैथ्स की टीचर मिस सदफ और आज हम जो कॉन्सेप्ट कर रहे थे पिछले लेसन से कंटिन्यू करके आज उसका डे टू है। डे टू डे टू में टीचर्स आपको पता है कि जो एक्टिविटीज़ हम डिज़ाइन करते हैं और जो इंस्ट्रक्शंस हमने प्लान की होती हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों से इनपुट लेने की होती है ताकि हम उनसे रिस्पॉन्सेज लें। प्रीवियस लेसन में चूँकि इट वाज डे वन आपने बहुत सारी एग्जाम्पल्स दी होंगी, रियल ऑब्जेक्ट्स दिखाए होंगे, घर में मौजूद कुछ रियल ऑब्जेक्ट्स का भी जिक्र खूब हुआ होगा क्लास में। हो सकता है क्लासरूम में जो इनके पास लंच बॉक्सेस हैं, वाटर बॉटल्स हैं या पेंसिल बॉक्सेस हैं, उनकी ही मिसालें बच्चों ने आपको दी हों। तो आज बच्चे खूब प्रिपेयर्ड होंगे उन शेप्स के नाम के साथ और उनकी मेमोरी में भी वो रिफ्रेश होगा। तो आज का हमारा टास्क है the recognition of three D objects. Now today they know these shapes. Today they have they are familiar with the sides and corners. तो ये वाली प्रैक्टिस आपने बच्चों से आज खुद उनसे रिस्पॉन्स बैक उनसे लेना है डिफरेंट एक्टिविटीज़ के ज़रिए। हमारा जो की learning area basic mathematical skill का है उसमें जो ई एल ओ जिसमें हम बच्चों को फेमिलियर करवा रहे हैं वो recognise and name three D objects है। पहचान इन्होंने कल सीखी थी, नाम भी इनके कल सीखे थे। आपने यकीनन <clears throat> फ्लैश कार्ड पे या बोर्ड पे इनको लिख के दिखाए होंगे कोन के, सिलेंडर के स्पेलिंग्स। तो अब ये उन स्पेलिंग्स के साथ भी फेमिलियर हैं। So now they know that when you will show them a rectangle and when you will show them a cuboid, they will be able to identify the difference. कि रेक्टेंगल एक फ्लैट शेप का नाम है, लेकिन जब हम सिक्स रेक्टेंगल्स को कनेक्ट कर लेते हैं आपस में तो वो क्यूबॉइड बन जाते हैं and it becomes like a box. Very good. So teachers, अभी आप इनसे ये फ्लैट शेप्स जो है इनको हम जल्दी जल्दी रिकॉल करवा लेते हैं। Rectangle, square, triangle, oval, circle. अब अगर आपने टीचर्स बच्चों की ऑब्जर्वेशन स्किल के ऊपर थोड़ी वर्किंग की है तो वो आपको खुद बताएंगे कि क्यूब को क्यूब इसलिए कहते हैं बिकॉज इसकी सारी साइड्स स्क्वायर होती हैं। क्यूबॉइड को क्यूबॉइड इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी तमाम साइड्स रेक्टेंगल की तरह होती हैं, यानी दो साइड्स लंबी और दो साइड्स छोटी। और जो आपका स्फीयर है it is a round object but it has all three dimensions. So जब आप किसी बॉल के ऊपर ऊन लपेटना या धागा लपेटना शुरू करते हैं तो आपको पता चलता है कि आपकी कितनी मूवमेंट जो है वो चारों तरफ से होके उस बॉल को कंप्लीट करती है। This is how they will also develop the understanding of three D objects. तो किताब का सफ़ा देखिए जिसपे हमने कल प्यारे बच्चों ये Activity की थी कि हमने शेप्स को देख के उनके नेम की जो जो शक्ल है उसके साथ उसको मैच किया था और आज हम हम इन शेप्स के ऊपर थोड़ी थोड़ी राइटिंग की भी प्रैक्टिस करेंगे। तो who can give me an example for this shape? ये कौन सी शेप है? It's a sphere. Yes, ball की एग्जाम्पल तो हमने क्लास में डिस्कस की थी। किसी और के पास कोई ऐसी एग्जाम्पल है तो वो जरूर शेयर करे। And the name of this shape is sphere and it's a three D shape. Well done. Next is cone.
Cone. Cone ice cream की हमने कल बात की थी। कोन के स्पेलिंग्स थे सी ओ एन ई कोन। ये आपने ट्रेसिंग करनी है। Very good. Next is cube. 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 This is cylinder. Cylinder. Cuboid. Good. So let's get back again to recall all these the names of these shapes. This is cuboid. This is cylinder. This is a circle. Yes. This is not a sphere. This is a circle. Very good. And this is a cone. तो इसका मतलब ये है कि अब आपको फ्लैट का और थ्री डी ऑब्जेक्ट्स का कॉन्सेप्ट समझ आ गया है। सो टीचर्स, अभी आपने बच्चों को वर्ड्स जो ट्रेस करने हैं उस Activity से पहले इनसे रिकॉल करवाने हैं तमाम ये शेप्स, इनके ऑब्जेक्ट्स के नाम, and then you give them some quiet time जिसमें ये इनको देखेंगे, उनके स्पेलिंग्स भी लिख के उनकी भी प्रैक्टिस करेंगे। This is their task for today. और आज जब आप बच्चों किताब का सफ़ा कंप्लीट कर लेंगे तो आज की जो Activity है मैथ कॉर्नर की वो बहुत इंटरेस्टिंग है। और किस किस को याद है ये Activity हमने जीके में सीखी थी। आपको दिए थे छोटी छोटी स्टिक्स दी थी, जैसे मैथ स्टिक्स हैं या आइसक्रीम स्टिक्स हैं, और प्लेडो के साथ आपने मुख्तलिफ शेप्स बनाने सीखे थे। वो तो हमने ऐसे Activity रैंडमली की थी, लेकिन अब आपने उस स्किल को इस्तेमाल करके अपने थ्री डी शेप्स बनाने हैं, जैसे कि स्क्रीन पे आपको तस्वीर में दिखाई दिए। तो टीचर्स बच्चों को इन कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लोर करने दें। प्लेडो और मैथ स्टिक्स दे सकती हैं आप इनको, या छोटी आइसक्रीम स्टिक्स दे सकती हैं, या आप इनसे खुद कहें कि ये प्ले ग्राउंड से जो है वो छोटी छोटी स्टिक्स ले आए, उनको तोड़ के साफ करके, तो फिर ये ऐसे जो है वो छोटे छोटे थ्री डी शेप के मॉडल्स बनाएं, Activity में एंगेज करें। Children will love it. So art corner के लिए टीचर्स अगर आपने इनको कोई वहाँ पे भी Activity इनके लिए अरेंज की हुई है ताकि आप इनको टू डी और थ्री डी दोनों डिफरेंसेस इनसे आप जो है वो बनवा लें, तो that is that would be wonderful, क्योंकि इन दोनों एक्टिविटीज़ में जो डिफरेंस है it is of the sides and of the faces. तो स्क्वायर के कॉर्नर्स हैं, सर्कल के और स्फीयर के कोई कॉर्नर्स नहीं है। यही डिस्कशन आपने बच्चों के साथ जो भी शेप को आप लेके डिस्कस करें वो आपने करनी है। एक्स्ट्रा प्रैक्टिस Worksheet नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, जिसमें बच्चों ने कुछ कलरिंग करनी है और फिर आइडेंटिफिकेशन करनी है, और एक की साथ दी गई है कि किस शेप में कौन सा कलर करना है। So continue with the activities, complete the task of the book and we will be back next time. Take care and अल्लाह हाफिज़।